जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करेंगे ट्रिग्नोमेट्री से बच्चों को बहुत डर लगता है, स्पेशली अगर कोई इलेवेंथ क्लास का स्टूडेंट है और जब कोई स्टूडेंट ड्रॉप भी लेता है वो भी यही कहता है कि सर वो इलेवेंथ का दर्द अभी भी याद है कि ड्रॉप में सर इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व कैसे करेंगे। यही आपका सबसे बड़ा डाउट होगा, इतना टाइम कहाँ है, तो तीन बार तो एग्जाम ही होने वाला है। तो इसका मतलब क्या है, हमारे पास उतना मटीरियल भी तो होना चाहिए कि जब हम बार बार, वरना एक ही बार में अगर एक बार पूरा मटेरियल अगर ख़त्म हो गया तो दोबारा उसको बार बार देखेंगे तो याद हो जाएगा। पर इसके ऊपर सवाल बहुत अच्छे बनाए जाते हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा ट्रिकी होता है और स्टूडेंट्स की नब्ज भी यहीं पे आके बिगड़ती है कि कंडीशनल वाले क्वेश्चंस नहीं आते हैं, नहीं सॉल्व हो पाते हैं। हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं आपके सामने आपकी जो ट्रिग्नोमेट्री की बुक अगर आपके पास है तो इसका मैं ऑथर हूँ और मैं आपके सामने आज आपको बताने आया हूँ जो इस बुक का पहला चैप्टर है Trigonometric Ratios and Identity, उसको पढ़ने का एक इफ़ेक्टिव तरीका क्या हो सकता है कि जिससे हम कम टाइम के अंदर उस चैप्टर को मास्टरी करें और हमारे मार्क्स में भी इजाफा हो, एक अच्छा स्कोर हम इस चैप्टर के अंदर लेकर आए। और कहीं ना कहीं ये वो चैप्टर है जो कि पूरी ट्रिग्नोमेट्री का बेस है, ठीक है। और इसी चैप्टर को अगर हम स्ट्रॉन्ग करते हैं तो हमारे डेफिनेटली काफ़ी सारी हेल्प बाकी जगह भी होती है, जो आपके यहाँ फिजिक्स है वहाँ पर, क्योंकि जनरल ट्रिग्नोमेट्री तो सभी जगह अवेलेबल है। और यहाँ पर अगर हम अच्छा स्ट्रॉन्ग करते हैं, स्कोर करते हैं, तो जो हमारी कैलकुलस है जो ट्वेल्थ क्लास की है उसके अंदर भी ट्रिग्नोमेट्री अच्छी होने पर हमें काफ़ी हेल्प मिलती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इस चैप्टर को कैसे शुरू किया जाए। उसके बारे में सबसे बढ़ने के पहले एक ब्रीफ बात मैं पहले इस बुक के बारे में आपको बता दूं कि इसके अंदर मोर देन 2000 प्रॉब्लम्स हैं और जो कि विद सॉल्यूशन आपको अवेलेबल रहती हैं और रिसेंट ईयर की क्वेश्चंस भी आपको इसके अंदर अवेलेबल दिखेंगे। और जो मेरे बारे में थोड़ा कम जानते हैं या अभी जानना चाहते हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं, फर्स्ट टाइम रूबरू हो रहे हैं, तो मेरे बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन यहाँ पर दे रखा है जिसको आप देख सकते हैं, ठीक है। और इस बुक के बारे में आपको बताना चाहूँगा जो मैंने अभी आपको बताया, ये बुक के कवर्स हैं और ये एक डिटेल पेज इस बुक के अंदर है जहाँ पर आप मेरे बारे में आपको प्रिंटेड फॉर्म में ये डिटेल्स मेरे बारे में अगर आप और जानना चाहें कि मेरा बैकग्राउंड क्या है, वहाँ से आप देख सकते हैं। ये बुक का फ्रंट कवर है, ये बैक कवर है और ये बाकी और इसकी बुक्स हैं जो आपको देखने को मिलेंगी, पढ़ने को भी मिलती हैं। आप उनको ट्राई कीजिए कि आप इनसे मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करें और अपनी रैंक में इजाफा लेके आएँ, ठीक है, इंक्रीज लेकर आएँ डेफिनेटली। चलिए शुरुआत करते हैं। जो चैप्टर हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं that is chapter number one, trigonometry ratios and identity की हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसके इंडेक्स की बात करते हैं और कौन-कौन से टॉपिक्स यहाँ पर हमको देखने को मिलेंगे। Introduction, angle, trigonometry ratios and function, acute angle, जितने भी उनके वैल्यूज होते हैं स्टैंडर्ड, उनकी हम बात करेंगे, उसके मेजरमेंट के तरीके, सम और डिफरेंस के फॉर्मूलेस, 15 डिग्री, 75 डिग्री के फार्मूले, मल्टीपल एंगल्स के फॉर्मूले, 2 थीटा, 3 थीटा, ट्रिग्नोमेट्री सीरीज़ की प्रॉब्लम, फिर जाते जाते कंडीशनल ट्रिग्नोमेट्री इनइक्वलिटीज़ कैसे सॉल्व करते हैं और कंडीशनल ट्रिग्नोमेट्री इनइक्वलिटीज़ के प्रॉब्लम्स भी आपको दिखेंगे। फिर सॉल्व प्रॉब्लम्स होंगे और प्रैक्टिस एक्सरसाइज के अंदर आपको मिलने वाले हैं एस सी क्यूज़ यानी single choice correct questions, M C Qs multiple choice correct questions, linked comprehension type questions जिसमें पैसेज होता है, और match the column, integer type, फिर जेईई मेन और जेईई एडवांस। ठीक है, इसमें दो सेक्शंस, तो जेईई मेन के हिसाब से अगर हम बात करें तो तीन सेक्शंस है, सिंगल करेक्ट, इंटीजर टाइप और जेईई मेन के जो आर्काइव्स हैं जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं। और एडवांस के लिए हमको एमसीक्यूज भी देखने होंगे, पैसेज भी है, मैच द कॉलम भी है और जेईई एडवांस के जो पी वाई क्यूज हैं वो भी हमें देखने होंगे। तो चलिए मैं फटाफट से बुक को ओपन कर लेता हूँ और उसको फिर हम स्टडी करते हैं कि सेक्शन वाइज एक एक मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इसको पढ़ सकते हैं, जिससे कि आपका टाइम भी कम लगे और जो आपके मार्क्स हैं वो डेफिनेटली इंक्रीज होंगे। ये आपको ऐसा आपकी बुक के अंदर दिख रहा होगा, आपके पास अगर प्रिंटेड फॉर्म में बुक है तो मैंने थोड़ा ऐसा कलर करेक्शन किया है ताकि एक वीडियो में आपको बेटर विजिबिलिटी रहे। तो जो सेक्शंस इसके अंदर हम कवर करने वाले हैं, एंगल और उनका मेजरमेंट का तरीका, ट्रिग्नोमेट्री रेशियो एक्यूट एंगल्स के, एलिड एंगल्स के फार्मूले, सम और difference of two angles, multiple angles के trigonometry ratios, trigonometry series problems, फिर कंडीशनल आइडेंटिटी एंड इनइक्वलिटीज़ के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं थ्योरीज की बात कर रहा हूँ। सबसे पहले आपको इसके अंदर थ्योरीज मिलेंगी शॉर्ट में, फॉलोड बाय बहुत सारे इलस्ट्रेशंस आपको रहेंगे जिससे आपका टॉपिक स्ट्रॉन्ग हो जाए। एंगल क्या होता है, डेफिनेशन वहीं से शुरू किया है, उनका मेजरमेंट करने के तरीके कौन-कौन से हैं, ब्रिटिश, फ्रेंच और रेडियन सिस्टम, और क्या उनमें रिलेशंस हैं, कॉन्सेप्चुअल नोट्स कैसे आप इंटर कन्वर्ट कर सकते हैं, और शुरुआत वहीं से होते हुए कुछ क्वेश्चंस आपके लिए अवेलेबल हैं। फिर एक्यूट एंगल्स के बारे में बातचीत हो रही है, हाइपोटेनस, बेस, थीटास वगैरह, क्या साइन कॉस, मतलब चीज़ों को बिल्कुल बेसिक से ही शुरू किया है। तो जो एक स्टूडेंट नाइन्थ या टेंथ क्लास में है उनके लिए भी ये बुक उतनी ही बेनिफिशियल है। बुक का जो क्वेश्चंस का लेवल है वह धीरे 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 बहुत स्पीडली इंक्रीज हो जाता है। तो हर क्वेश्चंस को बस आप ढंग से बनाते हुए चलिएगा, याद करने की कोशिश ना करें। ये एंगल्स के बारे में आपको बात किया है जिसमें 37 और 53 की अप्रोक्स वैल्यूज़ हैं और बाकी सारी एग्जैक्ट हैं। 37 डिग्री और 53 आप फिजिक्स के अंदर भी बहुत यूटिलाइज करते हैं, तो इन दोनों की अप्रोक्सीमेट वैल्यूज़ हैं और बाकी सारे एंगल्स एग्जैक्टली लिखे हुए हैं। तो जितना ज़्यादा आप इनको याद रखेंगे उतना ज़्यादा हमारी कैलकुलेशंस इंप्रूव होती हैं। फिर इलस्ट्रेशन शुरू हो गए हैं, आप देखिए क्वेश्चन नंबर 10 पे आ गए, 12 है। इन सब क्वेश्चंस को आप खुद ट्राई कीजिएगा, एक ब्लैंक पेपर रख के पहले इसको कवर कर लीजिएगा और इस क्वेश्चन को खुद ट्राई करें, फिर सॉल्यूशन के साथ मैच करें और देखें कि आपसे कितने क्वेश्चंस हुए हैं। ठीक है, हर तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। बस यही है कि जब भी 37 और 53 दिखे, इसकी हमने जो अप्रोक्स वैल्यू जो हम फिजिक्स में यूटिलाइज करते हैं वो वाली यूज़ में लिए, बस एक प्रैक्टिस के लिए, है ना। ये काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस के लिए दिए गए हैं। हर तरीके के सिग्मा का यूज़ भी है जो आपको थोड़ा डराएगा, समझाएगा, पर धीरे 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 आपका जो टॉपिक है उसको बिल्ड करता चला जाएगा। ट्वेंटी इलस्ट्रेशंस हो चुके हैं। ट्वेंटी वन इलस्ट्रेशंस के बाद अब मैं सम और ए एलिड एंगल की तरफ हम जा रहे हैं। First quadrant A S T C rule के बारे में बातचीत चल रही है और 90 प्लस थीटा, 90 माइनस थीटा, ये सारा डिस्कशन जहाँ पे ज़रूरत है कि प्रूफ रिलेवेंट है, बताना चाहिए, बताया गया है। ठीक है, कोई ट्रिक की ज़रूरत है, कोई वर्किंग रूल है तो वह एक्सप्लेन्ड है। और ये फॉर्मूला शीट आपके लिए पहले से तैयार है, आप इनके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके मोबाइल में तैयार कर सकते हैं। ठीक है, तो दो तरह के स्टूडेंट्स होते हैं। एक होंगे वो स्टूडेंट्स जो किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं और उनको बुक चाहिए बस एक प्रैक्टिस के लिए, उनकी थ्योरी कवर्ड है, they can directly try the illustrations. और दूसरे वो स्टूडेंट हैं जो थ्योरी भी पढ़ना चाहते हैं, सेल्फ स्टडी वाले मोड वाले स्टूडेंट्स हैं, उनको पहले थ्योरी पर पढ़नी चाहिए, उसके साथ साथ धीरे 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 इलस्ट्रेशंस भी बनने लग जाएंगे। ठीक है, तो वैसे फॉलो कर सकते हैं। और जो सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है वो तो फिर क्वेश्चंस कोई सा भी हो, चाहे वो टेस्ट और कॉन्सेप्ट का हो, सॉल्व इलस्ट्रेशंस हो या फिर पीछे की एक्सरसाइजेज हो, क्वेश्चंस क्वेश्चंस होते हैं, उनको ट्राई करते हुए जाना है। एक लिमिटेड टाइम फ्रेम के अंदर आपको क्वेश्चंस को ट्राई करना है। एक बात और मैं बता दूं, किसी भी क्वेश्चंस को आप more than seven minutes try मत कीजिएगा, सात मिनट के अंदर ही आपको क्वेश्चन ट्राई करना है। टाइम लग रहा है तो स्किप करके अगले पे चलिए, वरना क्या होता है कई बार हम आधे आधे एक एक घंटा एक ही सवाल पे बैठे होते हैं, तो फिर time is the key, time का हमें फोकस रहना है, टाइम पर फोकस रहना है। इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन, एलिड एंगल के ऊपर क्वेश्चंस आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। 45 क्वेश्चंस हो चुके हैं। अब आप देखेंगे 48 क्वेश्चन तक आते आते मैंने ए एम जी एम को इन्वॉल्व करना शुरू कर दिया, तो सारे कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पर मिक्स्ड होते दिखेंगे। मैं एक एक इलस्ट्रेशंस को यहाँ पर आके डिस्कस नहीं करना चाह रहा हूँ, बस मैं आपको फिलोसॉफी समझा रहा हूँ बुक की कि पढ़ना कैसे है इसको, है ना। अब आपने सॉल्व एग्जाम्पल्स पढ़ लिए, अब आपका एक छोटा सा टेस्ट होता है, वो होता है टेस्ट योर कॉन्सेप्ट। आइए टेस्ट करते हैं आपके कॉन्सेप्ट को। नंबर वन, तो आपने जितना पढ़ा वो शुरू से स्टार्ट होगा एंगल को मेजर करने से, और आपने जितने क्वेश्चंस हैं इसके अंदर 15 क्वेश्चंस हमको दिख रहे हैं, और आगे जाते हैं 22 क्वेश्चंस हैं। तो आपने इसका एक टेस्ट ले लिया दो घंटे का या डेढ़ घंटे का, जितना भी आपको टाइम लग रहा है, और उसी के नीचे इसका आंसर की है। तो आपने टेस्ट कर लिया, और ये टेस्ट your concept किसके ऊपर होगा, जितने टॉपिक बुक में उसके ऊपर समझाए गए हैं उसके ऊपर है, रैंडम क्वेश्चंस नहीं होंगे। ठीक है, तो जितने ऊपर आपने पढ़े उसी की प्रैक्टिस के लिए होगा। डिफिकल्टी लेवल हर तरह की होगी, डिफिकल्ट भी होंगे। और अच्छी बात क्या है कि ये सॉल्व है, आप देख सकते हैं solution on the page एच पॉइंट वन, तो उस पर जाके आपको इसके सॉल्यूशंस भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो सॉल्व है तो आपने एक बार एक टेस्ट की तरह दिया, ट्राई किया और इनके आंसर्स वगैरह सब मैच किए, ठीक है, और उसके बाद आपने देखा क्या आपका स्कोर आया। फिर आए आप अब टॉपिक में आगे बढ़ेंगे थ्योरी में, तो सम ऑफ और डिफरेंस ऑफ के एंगल्स कैसे प्रूफ हैं वो सारी बातें मैंने बता रखी हैं। और फिर उनके धीरे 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 हमने प्रैक्टिस करनी शुरू कर दी। फिफ्टीन, सेवेंटी फाइव ये सारे एंगल्स कैसे कैलकुलेट होते हैं और फिर इन्हीं के ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम्स आपको दिखती चली जाएंगी। सिग्मा पाई के सारे नोटेशंस आपको देखने को मिलेंगे और तो फिर gradually we will increase the difficulty level. अभी देखिए कॉन्सेप्चुअल नोट्स है, यानी शॉर्ट नोट्स भी मैंने ही बना के आपको पहले से दे दिए हैं। तो एक जो येलो कलर का हाइलाइटर होता है उसको आप परचेस कर लें, अपनी बुक के अंदर मार्क करते हुए चलें। देख फार्मूला लिस्ट मैंने पहले बना के दे दी है, इनको मेमोराइज कर लें और लिख लिख के प्रैक्टिस कर लें, है ना। इनके ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम्स हैं जो आपको ट्राई करने हैं। कई बार ऐसा भी होगा कि कोई क्वेश्चन मैंने यहाँ सॉल्व कर रखा और आपने किसी और मेथड से सॉल्व किया और आंसर आपका आ गया हो, ठीक है। कोशिश ये की है कि जो मोस्ट सुटेबल मेथड है उससे मैंने यहाँ पर सॉल्व किया हुआ है और कई जगह मैंने ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस भी दे रखे हैं, ठीक है। 71 प्रॉब्लम्स में आगे हैं और अभी हम sine A plus B sine A minus B की तरफ जा रहे हैं और यहाँ से शुरू होता है टेन वाले फॉर्मूले, tan A plus B tan A minus B के फॉर्मूले, ठीक है। इनके ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम से अब हम आगे चलते हैं। 78, ये देखिए लॉग के साथ कॉम्बिनेशन भी है, आपको देखने को मिलेंगे। हर तरह के सवाल आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सिग्मा है, यहाँ लॉग है, कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। अब आप देखिए काउंटिंग करते करते अभी हम 85 नंबर पे आ चुके हैं। तो बहुत सारे इलस्ट्रेशंस हैं, जितने ज़्यादा सवालों को हम देखते हैं उतना ज़्यादा हमारा दिमाग क्लियर होता चला जाता है, थॉट क्लियर होता चला जाता है। देखिए प्रोग्रेशन एपी में है और ये भी एपी में, प्रोग्रेशन चैप्टर के मिक्सिंग आ गई, इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यूज लेकर आ रहे हैं। तो जो कोई ड्रॉपर स्टूडेंट है उसको भी सॉल्व करने में बहुत मज़ा आएगा कि हाँ सवाल है। ये देखिए सिग्मा का फॉर्मूला है, फिर यहाँ आते आते अचानक से एक कंडीशन अप्लाई हो रही है, A M G M apply हो गया है और ये इसके ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम्स। ये हो गया है हमारा test your concept number two, सोलह सवाल हो गए हैं। फिर हम आए हैं मल्टीपल एंगल्स पर, डबल एंगल्स पर, टू थीटा थ्री थीटा यहाँ वाले फॉर्मूले पर आ रहे हैं। और उसके पहले अभी तक आप हाईलाइट करके मैंने बता दिए, ये सारे फॉर्मूलोज की लिस्ट आपके पास एक साथ मेंशन्ड है, तो कहीं पर भी मार्क करने की ज़रूरत नहीं। और देखिए आप 88 क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे सॉल्व एग्जाम्पल में with to test your concept, और अब हम 89 पे आगे बढ़ने वाले हैं। तो जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करेंगे, ट्रिग्नोमेट्री से बच्चों को बहुत डर लगता है, स्पेशली अगर कोई इलेवेंथ क्लास का स्टूडेंट है और जब कोई स्टूडेंट ड्रॉप भी लेता है तो वो भी यही कहता है कि सर वो इलेवेंथ का दर्द अभी भी याद है कि ड्रॉप में तो ले लिया है बट हमें वो ट्रिग्नोमेट्री उतनी अच्छे से आती नहीं, सवाल बनते नहीं है, हर सवाल अलग तरीके का होता है। तो बुक का प्रोसेस यही है कि कॉन्सेप्ट को हमने पढ़ा और उसके बाद उसी प्रोफाइल के सारे क्वेश्चन ढेर सारे एक जैसे हमने देखे, और जितने सवालों को हम देखेंगे, ट्राई करेंगे, उतना हमारा दिमाग ओपन होता है। फिर हम प्रोफाइल को आइडेंटिफाई करके उसका सॉल्यूशंस निकालना शुरू कर देते हैं कि ये प्रोफाइल, ये वाला क्वेश्चन तो इस प्रोफाइल से सॉल्व होगा। ये बहुत बढ़िया सवाल है 99 वाला, आप देखिए। और चलते चलते फिर हम पहुंच गए हैं हाफ एंगल्स की तरफ, 7.5 डिग्री, 22.5 डिग्री, 67 डिग्री, 82.5 डिग्री, और फिर थ्री थीटास के फार्मूलेस। और यहाँ पर एक लिस्ट भी बनी हुई है कि 15 degree, sine 18 degree, cos 18 degree, ताकि हमें इधर उधर टाइम ख़राब करने की ज़रूरत ना पड़े। देख सकते हैं शायद हमारी सेंचुरी हो चुकी है। देखिए 109 पे हम पहुंच चुके हैं और बहुत सारे ढेर सारे प्रॉब्लम्स आपको यहाँ पर दिखेंगे जो इफेक्टिवली आपकी ट्रिग्नोमेट्री का जो लेवल है बहुत अच्छे से ऊपर लेके जाएंगे। अब देखिए यहाँ तक आते आते minus one power r minus one tan square r pi by twenty four, r से लेके इलेवन तक हम जा रहे हैं। ब्रिलियंट क्वेश्चन है, लेवल शूटअप हो गया है, तो आपको मज़ा आएगा इस बुक को सॉल्व करने में। आगे की तरफ चलते जाते हैं। अब फिर ये मिसलेनियस प्रॉब्लम्स, ये भी आपने देखा होगा, sine theta sine sixty minus theta sine sixty plus theta, उसके पहले वन ट्वेंटी वन प्रॉब्लम्स हो चुके हैं। फिर ये हाईलाइटर पूरा एक साथ सारे फॉर्मूले लिखे हुए हैं ताकि हमें वो शॉर्ट नोट्स बनाने का काम भी मैंने ऑलरेडी कर रखा है, आपको बस इसमें हाईलाइट करते हुए चलना है। तो अपने पास एक प्रिंटेड कॉपी रखिए, वही आपकी प्रिंटेड बुक के अंदर ही निशान लगाते चलिए, वही आपकी नोट्स कॉपी है, और एक सॉल्व करने के लिए कॉपी अलग से रखिए। प्रोडक्ट सीरीज़ की तरफ हम जाते हैं। इसके पहले आपने देखा टेस्ट योर सीरीज़ आ गया है, टेस्ट योर कॉन्सेप्ट नंबर थ्री आ गया है, जिसके अंदर हमने डबल एंगल ट्रिपल एंगल के फॉर्मूले से क्वेश्चंस रखे हैं। अठारह क्वेश्चन से आप इसको फिर से एक टेस्ट की तरह प्लान कर सकते हैं। और बात यही रहेगी कि पाँच नंबर क्वेश्चन ट्राई कर रहे हैं तो उसका आंसर एकदम से मत देखें, क्योंकि हमें छः नंबर दिख जाएगा और छः नंबर दिख जाएगा तो हम छः को सॉल्व नहीं करेंगे, प्रूव करेंगे। ठीक है। फिर ये आईटीएफ की, ये आईटीएफ नहीं, ट्रिग्नोमेट्री की सीरीज़ के फॉर्मूले प्रोडक्ट वाले हैं, ऐसे फिर आगे सम वाले दो फॉर्मूले भी लिखे हुए हैं बहुत अच्छे से, first term plus last term by two, क्या इसको डिकोड करके सिंप्लीफाई करना, और उसी के ऊपर बेस्ड फिर सात आठ दस सवाल कम से कम उसके ऊपर आपको दिखेंगे, ताकि आपको एक दिमाग में फिक्स हो जाए कि सवाल करना कैसे है। कई बार हम किसी कोचिंग में पढ़ रहे होते हैं तो लिमिटेड लेक्चर्स टीचर्स को मिलते हैं, या जिस सीनियरिटी के टीचर अगर आपको मिल गए हैं अच्छे तो आप लकी हैं, वरना कई बार हमें थोड़ा सा एक्सपीरियंस टीचर्स जब नहीं होते हैं तो एक प्रोफाइल के हमें दो या तीन ही क्वेश्चंस करने को मिलते हैं, तो हम अच्छे से उस प्रोफाइल को समझ नहीं पाते हैं। इस बुक में आपको ढेर सारे सवाल सिस्टमेटिक वे में उसी ऑर्डर में देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर आप देखिए 137 तक हम पहुंच गए हैं, अभी इलस्ट्रेशंस ही चल रहे हैं। अब धीरे धीरे लेवल बढ़ाते हुए देखिए पॉलीगन का क्वेश्चन आ गया है कि एंगल्स कहाँ तक पहुँचेंगे, तो फुल जेई एडवांस है।
जो आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ से हम पहुँच गए हैं क्वेश्चन नंबर 147 चल रहा है और टेस्ट your concept number 4, जिसके अंदर हमने सीरीज़ वाले क्वेश्चंस की बात की, ठीक है। फिर एक कंडीशनल Identity, जिसमें कंडीशन दे रखी होती है और उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, पर इसके ऊपर सवाल बहुत अच्छे बनाए जाते हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा ट्रिकी होता है और स्टूडेंट्स की नब्ज़ भी यहीं पे आके बिगड़ती है कि कंडीशनल वाले क्वेश्चंस नहीं आते हैं, नहीं सॉल्व हो पाते हैं। तो ढेर सारे क्वेश्चंस आपको इसको भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। 160 क्वेश्चंस पे हम पहुंच चुके हैं और कंडीशनल इनइक्वलिटीज़ भी होती हैं, उनको भी हम फोकस करके बना सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। और आपको जब आप एक ही जैसे टाइप के क्वेश्चंस देखेंगे ना, अब देखिए A M greater than equal to H M, ये आपको अलजेब्रा में कवर होगा तब जाके यहाँ आप कर पाओगे। तो कई सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे अगर आपने उधर नहीं पढ़ा है कैलकुलस या अलजेब्रा में कोई टॉपिक ऐसा आ गया है तो वो इधर नहीं बनेगा। आप उनको सर्कल करते हुए चलिए फिर कि हाँ ये टॉपिक मेरा उधर का बचा हुआ है। ये देखिए मेथड टू आपको दिखेंगे सॉल्व करते हुए। फिर आते हैं सॉल्व प्रॉब्लम्स। तो कितनी टेस्ट your concept हो चुकी है? 5। सॉल्व प्रॉब्लम्स की बात करें, सॉल्व प्रॉब्लम्स वो हैं जो एक मिक्स्ड प्रॉब्लम्स है, जो किसी टॉपिक के अंदर नहीं आती है पर बढ़िया सवाल है, जिसमें 2-3 टॉपिक मिक्स्ड है। तो ये 10 या 12 क्वेश्चंस होते हैं जो मैंने लास्ट में रखे हैं। तो सॉल्व इलस्ट्रेशंस अलग हैं, सॉल्व प्रॉब्लम्स लास्ट में आते हैं 10-12, वो अलग हैं। अभी हमने देखा 160 के आसपास क्वेश्चंस पहुंच गए थे और ये 10 क्वेश्चन के आसपास ये हमेशा रहते हैं। ये लास्ट में आपके लिए 11 क्वेश्चंस हैं, इनको भी आप ट्राई कर सकते हैं। अब ये होने के बाद, इतने क्वेश्चंस होने के बाद अब ये है कि सर अब हमें प्रैक्टिस करनी है, सर इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व कैसे करेंगे, यही आपका सबसे बड़ा डाउट होगा। इतना टाइम कहाँ है। हमारा जो एग्ज़ाम होगा पहले जेईई मेन का होगा, फर्स्ट अटैम्प्ट होगा, फिर उसके बाद टाइम के बाद सेकंड अटैम्प्ट होगा, फिर उसके बाद हमारे पास जेईई एडवांस आएगा। तो 3 बार तो एग्ज़ाम ही होने वाला है। तो इसका मतलब क्या है, हमारे पास उतना मटेरियल भी तो होना चाहिए कि जब हम बार बार बना एक ही बार में अगर एक बार पूरा मटेरियल अगर ख़त्म हो गया तो दोबारा उसको बार बार देखेंगे तो याद हो जाएगा। तो यकीन करके मान के चलिए जब तक एडवांस नहीं आ जाता <coughs> पूरी बुक भी कंप्लीट नहीं होगी। तो इतने सवाल रखने का मतलब यही है कि अगर 100 क्वेश्चन है आपके पास एस सी क्यू में तो आपने फर्स्ट 30 कर लिए फर्स्ट मेंस के टाइम पे, अगले 30 कर लिए सेकंड मेंस के टाइम पे, बचे हुए 30 आपने कर लिए एडवांस के टाइम पे। पर इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट बात भी है, यही एडवांस की तैयारी लास्ट के 1.5 महीने में नहीं होती है, उसके लिए तो हमें डे 1 से मेहनत करनी पड़ती है, तभी जाके हम एडवांस वाले लेवल पे पहुंच पाते हैं। और जहां तक एज फार एज मैथमेटिक्स की बात मैं कर रहा हूँ, मैथमेटिक्स का लेवल तो मोर ओवर सेम ही रहता है, परेशान मैथ्स ही सब्जेक्ट करता है तो मेंस का ही पेपर अच्छा ही आता है, तो हमारे लिए तो दोनों ही जगह मेहनत करनी है, ठीक है। आते हैं एक्सरसाइज वाले पार्ट पे। अब तक हमने इलस्ट्रेशंस देखे, थ्योरीज देखी है, सॉल्व एग्जाम्पल, सॉल्व प्रॉब्लम्स देखे, लास्ट में आते आते टेस्ट your concept भी आए, पांच टेस्ट जो कॉन्सेप्ट आए जो आपके टेस्ट की तरह होंगे, ये यूनिट वाइज होते हैं, टॉपिक वाइज होते हैं। जब आप एक्सरसाइज पे आते हैं, एससीक्यू वाली एक्सरसाइज दोनों तरह से इंपॉर्टेंट है, जेईई मेंस के लिए भी और एडवांस के लिए भी, है ना। तो ये आप ऐसे कर सकते हैं कि फर्स्ट थर्टी क्वेश्चंस आपने थ्योरी पढ़ने के साथ साथ कर लिए, या जब आपको लगा कि मुझे ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस कम बन रहे, कभी भी दस क्वेश्चन का सेट एक टेस्ट की तरह लिया और दे लिया। हैंड पिक करके ना दें, कंटिन्यूसली दस क्वेश्चंस पिक करें। एक से दस ले लिए, ग्यारह से बीस ले लिए, थर्टी वन से फोर्टी ले लिए, है ना, ऐसे आप पिक कीजिएगा। और फिर ये आप देखेंगे कि ये मैंने करीब हंड्रेड के आसपास क्वेश्चंस रखे हैं। तो एजेंडा वही है, हर एग्ज़ाम के हिसाब से आपको तीस तीस क्वेश्चन रखना है, फर्स्ट अटैम्प्ट, सेकंड अटैम्प्ट और जेईई एडवांस के लिए, तब ये कवर हो जाएंगे। और फिर आता है M C Q. M C Q is for purely for JEE advance. आपके पास किस जिस कोचिंग में आप पढ़ते हैं वहाँ का मटेरियल भी आपके पास होगा, तो एक बार आप देखिएगा उसमें कितने एम सी क्यूज़ आपको अवेलेबल हैं और इस बुक में आपको कितने एम सी क्यूज़ आपको देखने को मिलेंगे। देखते जाइए। फोर्टी टू, ये देखिए फोर्टी टू पाई के साथ एक सीरीज चल रही है, उसके साथ कहानी बन रही है। तो बेहतरीन क्वेश्चन है, आप इन सब सवालों को बनाइएगा। फिर है पैसेज कॉम्प्रीहेंशन के क्वेश्चन से आप देखिए इनको, कॉम्प्रीहेंशन ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन आपके कॉम्प्रीहेंशन में है, नाइन कॉम्प्रीहेंशन हैं। और मैच द कॉलम की मैं बात कर रहा हूँ तो मैच द कॉलम भी हमारे पास कितने हैं, आठ मैच द कॉलम्स हैं, ठीक है, ये भी एडवांस के लिए है। और अगला सेक्शन आया न्यूमेरिक रेस्पॉन्स वाले सेक्शन, ये मेंस में भी है और एडवांस में भी है, तो इसीलिए ये क्वेश्चंस हमको ज़्यादा ट्राई करना है। तो कोशिश की है कि मैं आपको इसके सफिशिएंट क्वेश्चंस दे पाऊँ, और आप देखेंगे कि आपके पास पचास क्वेश्चन है, तो आप पच्चीस इसके जो क्वेश्चंस का सेट बनाएंगे, आप ऐसा कर सकते हैं कि पच्चीस को आप तीन में डिवाइड कर लें, पंद्रह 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 और बीस का सेक्शन बना लें। फर्स्ट जेईई अटैम्प्ट तक पहले पंद्रह कर लें, उसके बाद अगले पंद्रह, फिर उसके बाद बचे हुए बीस, तो आपके ये भी जेईई मेंस वाला ये सेक्शन भी कवर हो जाएगा। पर जेईई मेंस के तो हमें सारे ही क्वेश्चंस करने हैं। आप देख सकते हैं जेईई मेंस के क्वेश्चंस जो आपके पास आए हुए हैं। Trigonometric Ratios में थोड़ी क्वांटिटी कम रहती है, रीज़न यह है कि जो अगला जो चैप्टर है ट्रिग्नोमेट्री इक्वेशंस, उस पर ज़्यादा सवाल आते हैं, ठीक है। तो थर्टी थ्री पर उसका बेस यही है, उसका बेस यही वाला चैप्टर है। एडवांस में आप देखिएगा आपको कम ही क्वेश्चंस इसमें दिखेंगे, दो ही के तीन ही क्वेश्चंस हैं, क्योंकि जो अगला एक चैप्टर है हमारा ट्रिग्नोमेट्री इक्वेशंस, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। इसके अंदर ये वाला चैप्टर भी यूटिलाइज होता है। बुक में मैंने दोनों को सेग्रीगेट करके रखा है। ये आंसर की से आप देख सकते हैं हंड्रेड है, इसके आपके पास फोर्टी टू है, और लिंक्ड वाले पैसेज ट्वेंटी थ्री हैं, और आठ हमारे पास मैच दो कॉलम है। फिफ्टी इंटीजर टाइप्स हैं, थर्टी थ्री जेईई मेंस हैं और तीन जेईई एडवांस के क्वेश्चन हैं। एक बात और आपको बता दूं, बहुत सारे बच्चों के पास बुक है लेकिन उनको पता ही नहीं कि ये सारे क्वेश्चंस भी सॉल्व हैं और बुक के लेटर सेक्शन में है। जैसे मैं आपको बताऊं, ये जब आपके पास बुक है तो इसके अगर आप यहाँ साइड में देखेंगे तो ये जो पिंक कलर के निशान लग रहे हैं ना यहाँ पर, ये सॉल्यूशन वाले पेजेस है सारे, ये all pages are solution pages. तो यहाँ पे सॉल्यूशन वाले पेजेस हैं, है ना। तो यहाँ पे इन्हीं एक्सरसाइजेस के जो आपने लास्ट में देखी हैं, single correct, more than one correct, numeric response, है ना, passage, match the column, JEE mains P Y Q, JEE advance P Y Qs, इन सब के सॉल्यूशंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सो, मेरी तरफ से बच्चों ऑल द बेस्ट। जो भी स्टूडेंट छोटी क्लासेस के नाइन्थ या टेंथ के भी अगर इस बुक को सॉल्व करें, ढंग से आप सॉल्व करिए, डेफिनेटली थिंग्स विल इम्प्रूव और आपका जो एक मैथमेटिक्स का जो बेस है वो बहुत सॉलिड बनेगा। और मिलते हैं गाइस अगले किसी सेशन के अंदर। डेफिनेटली ऑल द बेस्ट मेरी तरफ से आपको ना। Thank you.